हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम विज्ञान के महत्वपूर्ण वायरल प्रश्नों को देखेंगे जो आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए ये प्रश्न बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। फ्रेंड्स, जितने भी प्रश्न आज आप सभी को कराएंगे ये सभी प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में हूबहू जैसे आज हम कराएंगे उसी प्रकार के प्रश्न आपके पेपर में छपेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, आज हम विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्न जैसे हुए भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान और जीव विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों को यहाँ पे हम देखेंगे। ये जितने भी प्रश्न फ्रेंड्स आज आपको करा रहे हैं आपके बोर्ड के द्वारा कराए गए सभी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं जो सन 2022 में पूछा जा चुका है, 2020 में पूछा जा चुका है, 2019, 2018, 2017, 2016, 2015, 2014 में यह सभी प्रश्न पूछे जा चुके हैं। फ्रेंड्स, ये ऐसे प्रश्न हैं जो आपके बोर्ड के एग्जाम में कम से कम चार से पाँच बार ये प्रश्न रिपीट हो चुके हैं। तो आपके 2023 में भी यही प्रश्न एकदम सेम टू सेम यही प्रश्न छपेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप सिर्फ क्या कीजिएगा कि वीडियो को बस अंत तक देखिएगा, जितने भी प्रश्न कराए हैं उसको समझिएगा। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये आपके सामने पहला सवाल है कि वायु में प्रकाश की चाल तीन गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड है, जबकि एक पदार्थ में इसकी चाल एक दशमलव पाँच गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड हो जाती है, तो पदार्थ का अपवर्तनांक ज्ञात कीजिए। फ्रेंड्स, ये आपके पेपर में कम से कम चार से छः बार पूछा जा चुका है। ठीक है, अपवर्तनांक वाला सवाल। देखिए फ्रेंड्स, इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे। देखिए अपवर्तनांक जो होता है, अपवर्तनांक नांक बराबर, देखिए अपवर्तनांक को यन से दिखाते हैं, यन बराबर फार्मूला होता है सी बटा के भी, जहां सी जो होता है वायु में प्रकाश की चाल आता है और भी जो होता है किसी माध्यम में प्रकाश की चाल। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए वायु में प्रकाश की चाल देख लेते हैं। वायु में प्रकाश की चाल कितना है, तीन गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड है। तो यहाँ पे लिखेंगे तीन गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड बटा के, अब किसी माध्यम में प्रकाश की चाल देख लेते हैं। देखिए पदार्थ में इसकी चाल कितना है प्रकाश की, तो एक दशमलव पाँच गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड। अब इसको हल कर देंगे तो हम अपवर्तनांक ज्ञात कर लेंगे। देखिए दस पे आठ से दस पे आठ कट जाएगा, एक दशमलव पाँच का भाग देंगे, देखिए कैसे देंगे, तीन दशमलव हटाएंगे तो जीरो ऊपर चला जाएगा, यहाँ पे पंद्रह हो जाएगा। देखिए पंद्रह के पंद्रह, पंद्रह दूना के तीस, दो आया, तो अपवर्तनांक एन बराबर कितना आया आपका फ्रेंड्स, दो। तो आपका अपवर्तनांक कितना होगा फ्रेंड्स, दो होगा। तो इस प्रकार से आप सिंपल भाषा में मतलब आसान आसानी से लगा सकते हैं। तो इसका सही जवाब क्या होगा फ्रेंड्स, देख लीजिए आपके सामने चार ऑप्शन है, तो इसमें से इसका सही जवाब होगा डी। ठीक है, चलिए अगले सवाल आपके सामने दूसरे नंबर का, कि समतल दर्पण द्वारा निर्मित प्रतिबिंब का आवर्धन होता है। फ्रेंड्स आप याद रखिएगा कि समतल दर्पण द्वारा जो निर्मित प्रतिबिंब होता है उसका आवर्धन कितना होता है, तो उसका आवर्धन देखिए फ्रेंड्स, आवर्धन आवर्धन जो होता है एक होता है। कितना होता है फ्रेंड्स? आवर्धन एक होता है। तो समतल दर्पण द्वारा निर्मित प्रतिबिंब का आवर्धन कितना होता है? एक। तो इसका सही जवाब होगा एक। चलिए आपके सामने अगला सवाल है दूसरे नंबर का कि किस रंग में सबसे अधिक विचलन होता है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको बताना है कि सबसे अधिक विचलन किस में होता है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपको एक कंसेप्ट बताते हैं, याद रखिएगा। विचलन जब पूछे आपका, ठीक है, विचलन, और एक पूछता है विचलन के साथ साथ में पूछता है तरंग दैर्ध्य, हमेशा पूछता है तरंग दैर्ध्य, ठीक है। विचलन जो सबसे अधिक किसमें होता है, तरंग दैर्ध्य किसमें अधिक होता है? तो विचलन सबसे अधिक देखिए आपका बैगनी में होता है। किसमें होता है? बैगनी में, ठीक है। और सबसे कम विचलन किसमें होता है? तो लाल में, इसको याद रखिएगा, ठीक है। जबकि तरंग दैर्ध्य आपके पूछेगा तो तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक तो लाल में होता है और सबसे कम किसमें होता है? बैगनी में होता है, ठीक है, बैगनी में। इसको दोनों क्वेश्चन को याद रखिएगा, आपके बोर्ड में हमेशा ये प्रश्न बार बार रिपीट होता रहता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए विचलन सबसे अधिक किसमें होगा फ्रेंड्स? सबसे ज़्यादा विचलन होता है आपका बैगनी रंग में, ठीक है। और सबसे कम यदि पूछता है कि विचलन किसमें होगा तो लाल में बताएंगे। तो इसको आप याद रखिएगा, इसी प्रकार लिख लीजिए, ये प्रश्न हर साल रिपीट होता रहता है, ठीक है। कभी तरंग दैर्ध्य पूछ देगा, देखिए फ्रेंड्स कभी तरंग दैर्ध्य पूछ देता है तो कभी विचलन पूछ देता है, तो इसमें तरंग दैर्ध्य आप बता दीजिएगा, ठीक है। इसको नोट कर लीजिए कहीं ना कहीं। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके ना आपके सामने ये अगले नंबर का है कि स्वस्थ आँख के लिए दूर बिंदु होता है। आपको यहाँ पे क्या बताना है फ्रेंड्स? दूर बिंदु बताना है। तो यहाँ पे देखिए आपको दो कंसेप्ट बताते हैं, याद रखिएगा। देखिए जब मनुष्य का आँख स्वस्थ होता है, ठीक है, स्वस्थ होता है, तो एक पूछता है दूर बिंदु और एक पूछता है निकट बिंदु। इसको याद रखिएगा, दोनों क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं। स्वस्थ बिंदु, स्वस्थ जब कोई व्यक्ति होता है उसका आंख का दूर बिंदु, देखिए यहाँ पे आंख लिख लेते हैं, तो दूर बिंदु तो जो होता है फ्रेंड्स क्या होता है? अनंत होता है। और निकट बिंदु पूछता है तो 25 सेंटीमीटर। इस प्रश्न को याद रखिएगा, कितना बताएंगे आप? 25 सेंटीमीटर। स्वस्थ आंख के लिए दूर बिंदु पूछेगा तो अनंत बताइएगा, और निकट बिंदु पूछेगा तो 25 सेंटीमीटर। तो चलिए इसमें देख लेते हैं कि स्वस्थ आंख के लिए दूर बिंदु क्या है आपका, तो इसका सही जवाब होगा डी, दूर बिंदु होता है अनंत, और निकट बिंदु पूछेगा तो 25 सेंटीमीटर होता है। दोनों प्रश्नों को साथ में आप याद रखिएगा। चलिए अगले नंबर का सवाल देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि यदि आर प्रतिरोध के दो प्रतिरोधों को समानांतर क्रम में जोड़ा जाए तथा एक आर प्रतिरोध को इनके श्रेणी में जोड़ा जाए तो परिणामी प्रतिरोध होगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, ठीक है। देखिए अब इस सवाल को हम लगा के आपको बताते हैं। देखिए इसको दो विधि से बताएंगे, एक ट्रिक के माध्यम से और एक लॉन्ग विधि, जैसे आपको पेपर में देगा कैसे लगाएंगे। देखिए कर आर प्रतिरोध के दो प्रतिरोधों किस में जोड़ा है, समानांतर में। तो देखिए ऐसे बना लीजिए पहले समानांतर में दो प्रतिरोध को, ठीक है।
ये दो प्रतिरोध हो गया समानांतर में, ये आर है और ये भी क्या है, आर है। फिर करा जोड़ा जाए तथा एक आर प्रतिरोध को इनके श्रेणी में जोड़ा जाए, किसमें जोड़ा है, श्रेणी में। तो इस प्रकार आप श्रेणी में भी एक प्रतिरोध को जोड़ लीजिएगा, ठीक। और पूछ रहा है जोड़ा जाए तो तुल्य प्रतिरोध यानी ए और बी मान लीजिए, इसके बीच में आपको तुल्य प्रतिरोध बताना है। देखिए फ्रेंड्स, जब इसको समानांतर में जोड़ा गया है तो इसका तुल्य प्रतिरोध क्या होगा, one upon R equal to one upon R plus one upon R हो जाएगा, ठीक है। वन अपन आर बराबर ये जो आर है तुल्य प्रतिरोध है, ठीक है। देखिए एक एक कितना हो जाएगा, दो बटा के आर हो जाएगा। तो देखिए जब ये आर है, हमको आर का मान ज्ञात करना है तो आर ऊपर चला जाएगा तो आर बटा क्या हो जाएगा, आर बटा के टू हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, जब इसका आप अलग से आप सर्किट बनाएंगे तो कैसे बनेगा, ऐसे बनेगा। देखिए इसको हम हल किए हैं तो कितना आया, आर बटा के टू, तो यहाँ आर बटा के टू रख, रख लीजिएगा और इसका मान आर है तो आर रख लीजिए। अभी दोनों किस में हो गया, सीरीज में हो गया, तो सीरीज में कैसे जोड़ेंगे, तो देखिए आर इक्विवेलेंट यानी कि आर तुल्य प्रतिरोध जो होगा आर बटा के टू प्लस आर, जब इसको हल करेंगे तो देखिए आर यहाँ पे हो जाएगा टू आर बटा के टू, यहाँ कितना हो जाएगा थ्री आर बटा के टू। इसका सही जवाब क्या होगा, थ्री आर बटा के टू। अब देखिए फ्रेंड, जब ट्रिक से आप कैसे इसको हल कर सकते हैं, ट्रिक से देख लीजिए। देखिए जब कहता है ना कि आर प्रतिरोध को दो प्रतिरोध समानांतर में, जब दो प्रतिरोध को समानांतर में जोड़ते हैं तो इसका तुल्य प्रतिरोध जो होगा डायरेक्ट आप आर रखिएगा, जो आर एक मान दिया है, ठीक है, आर रख लीजिएगा और बटा जितने प्रतिरोधों की संख्या देगा उसमें आप भाग दे लेते हैं, ठीक है, तो आर बटा के टू होगा। अब इसको जैसे आर बटा के टू तुल्य प्रतिरोध होगा, अब इसको किस में जोड़ना है, सीरीज में। जब सीरीज में जोड़ना है तो इसमें प्लस एगो आर है तो जोड़ दीजिए, देखिए टू are यानी कि थ्री आर बटा के टू डायरेक्ट कर सकते हैं एक लाइन में, ठीक है। तो आप ट्रिक से भी हल कर सकते हैं या लाइन विधि से जैसे आपको पढ़ाया जाता है क्लास दस में, इस तरह आप हल कर सकते हैं। तो इसका सही जवाब क्या होगा फ्रेंड्स, आपका इसका सही जवाब होगा सी वाला ऑप्शन थ्री आर बटा के टू, इसका सही जवाब होगा थ्री आर बटा के टू। आपके सामने अगला नंबर है छठवां नंबर का कि प्रतिरोध का मात्रक है, ठीक है। देखिए प्रतिरोध को तो आपको पता होगा फ्रेंड्स, इतने दिनों से पढ़ रहे हैं, तो प्रतिरोध को हम कैपिटल आर से दिखाते हैं, ठीक है। और इसका मात्रक जो होता है क्या होता है, ओम होता है, ठीक है, क्या होता है, ओम होता है। और ओम को हम कैसे दिखाते हैं, कभी कभी सिंबल भी दे देता है, तो ओम को सिंबल में इस तरह दिखाते हैं। तो प्रतिरोध का मात्रक क्या है आपका, ओम है, तो इसका सही जवाब तो ओम होगा। अब फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे चार ऑप्शन है, सभी को बता देते हैं। और यहाँ पे देखिए एम्पियर किसका मात्रक है, तो एम्पियर जो होता है धारा का मात्रक होता है। वोल्ट किसका मात्रक होता है, वोल्टेज का होता है या विभवांतर का होता है, ठीक है, वोल्टेज का ये या विभवांतर या विभव, ठीक है, ये सबका मात्रक क्या होता है, वोल्ट। और कूलाम जो मात्रक होता है किसका होता है, तो ये आवेश का होता है, किसका होता है, आवेश का होता है, ठीक है। ये सभी सवालों को याद रखिएगा, यही सब सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में बार बार रिपीट होते रहते हैं, ठीक है। चलिए आपका अगला सवाल आपके सामने है फ्रेंड्स, आपका अगला सवाल है कि ताप बढ़ाने पर किसी चालक का वैद्युत प्रतिरोध होता है, यानी वैद्युत प्रतिरोध यानी ताप हम बढ़ाएंगे तो प्रतिरोध क्या होगा और किसका बताना है, चालक। तो यहाँ दो कंसेप्ट बताते हैं, इसको साथ में समझिए। देखिए जब चालक एक होता है, एक अचालक होता है, अचालक, ठीक है, अचालक। देखिए जब हम ताप बढ़ाएंगे तो चालक का प्रतिरोध बढ़ता है, ठीक है, बढ़ता है, ठीक है। जब हम ताप बढ़ाएंगे तो चालक का प्रतिरोध बढ़ता है, लेकिन जो अचालक होता है, जैसे प्लास्टिक हो गया, लकड़ी हो गया जैसा ना, तो इसका क्या हो जाता है कि जो अचालक पदार्थ होते हैं उसका हम वैद्युत प्रतिरोध क्या होता है, घटता है। क्या होता है, घटता है। यही याद रखना है। चालक देखिए ताप बढ़ाएंगे तो चालक का प्रतिरोध बढ़ता है, लेकिन अचालक पदार्थ जो होते हैं उसका प्रतिरोध क्या होता है, घटता है। दोनों कंसेप्ट आप साथ में याद रखिएगा, कभी भी कंफ्यूजन नहीं होगा। यहाँ पे ताप बढ़ाने पर किसी चालक का वैद्युत प्रतिरोध क्या होता है फ्रेंड्स, बढ़ता है। तो इसका सही जवाब होगा बढ़ता है। चलिए अगले नंबर का सवाल देखते हैं। आपके सामने अगला सवाल है कि एक टेस्ला बराबर होता है। फ्रेंड्स यहाँ पे आप याद रखिएगा कि जो टेस्ला होता है किसका मात्रक होता है, तो वैद्युत क्षेत्र, वैद्युत चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक। देखिए वैद्युत चुंबकीय की क्षेत्र, वैद्युत चुंबकीय क्षेत्र, ठीक है। और वैद्युत क्षेत्र, वैद्युत चुंबकीय क्षेत्र को किससे दिखाते हैं, बी, और बी बराबर क्या होता है, फाइव अपन ए होता है, ठीक है। ये एकदम जितने भी पॉइंट बता रहे हैं आपकी बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज यही सब सवाल एकदम सेम टू सेम आते हैं, ठीक है। B equal to five upon A होता है, इसका मात्रा क्या होता है, वेबर होता है, और एक मात्रा क्या होता है, मीटर प्रति सेकेंड, मीटर स्क्वायर होता है, ठीक है। अब देखिए वेबर प्रति मीटर स्क्वायर को हम क्या कहते हैं, टेस्ला कहते हैं। क्या कहते हैं, टेस्ला, ठीक है। अब यहाँ पे पूछा एक टेस्ला किसके बराबर होगा, तो वेबर प्रति मीटर स्क्वायर के बराबर होगा। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, एक वेबर प्रति मीटर स्क्वायर। तो इसका सही जवाब होगा एक वेबर प्रति मीटर स्क्वायर, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, देखिए यहाँ पे नौवां नंबर का है कि एक चालक में दो एम्पियर की धारा दस वोल्ट पर, ठीक है, एक मिनट तक प्रवाहित की गई, तार में व्यय हुई वैद्युत ऊर्जा का मान ज्ञात। यहाँ व्यय वैद्युत ऊर्जा का मान पूछ रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए व्यय वैद्युत ऊर्जा का मान पूछ रहा है, तो यहाँ पे क्या होगा आपका, देखिए वैद्युत ऊर्जा बराबर होता है फार्मूला वैद्युत ऊर्जा, ठीक है, डब्ल्यू से दिखाते हैं, और डब्ल्यू बराबर क्या होता है, वी आई टी होता है। क्या होता है, सॉरी दोस्तों, देखिए फ्रेंड्स वैद्युत ऊर्जा बराबर W equal to V I T होता है। अब यहाँ मान रख लीजिए, देखिए यहाँ पे भी का मान दिया है, यानी कि वोल्टेज कितना दिया है, दस दिया है, धारा, ये धारा को दिखाता है, धारा कितना दिया है, दो दिया है, और समय कितना दिया है, वन मिनट दिया है। तो देखिए फ्रेंड्स जब इसमें लगाते हैं तो वन मिनट, मिनट को हम किसमें मात्रक सेकेंड होता है, तो वन मिनट बराबर कितना सेकेंड होगा, साठ। तो यहाँ पे आप रखेंगे साठ। अब गुणा कर लीजिए, छः दूना के बारह और डबल जीरो हो जाएगा, जूल हो जाएगा, ठीक है। तो वैद्युत ऊर्जा क्या होता है, वैद्युत ऊर्जा का मात्रक भी साथ में याद रखिएगा कि वैद्युत ऊर्जा का मात्रक आपका जूल होता है, ठीक है।
तो यहाँ पे कितना आया? 1200। चलिए ऑप्शन देखते हैं। तो ऑप्शन में जब देखेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे 1200 दिया है, तो इसका सही जवाब होगा 1200 जूल। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से सवालों को आप सिंपल भाषा में लगाइए। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि वैद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति है, यानी वैद्युत धारा कौन इसमें से उत्पन्न करता है। आपके सामने सवाल है कि जनरेटर होता है या धारा मापी होता है या अमीटर होता है या मोटर होता है। तो वैद्युत धारा जो उत्पन्न करता है ये होता है इसका सही जवाब जनित्र। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ जनित्र के बारे में कुछ कंसेप्ट बताते हैं। देखिए जनित्र को ही हम डायनमो कहते हैं। कभी कभी जनित्र न दे के आपको डायनमो देता है, तो ये भी याद रखिएगा कि जनित्र को क्या कहते हैं, हम डायनमो कहते हैं। जनित्र जो होता है वैद्युत धारा उत्पन्न करता है, इसके साथ साथ विद्युत वाहक बल भी उत्पन्न करता है, विद्युत वाहक और बल भी उत्पन्न करता है, ठीक है। ये भी आपके ऑप्शन बनता रहता है कि वैद्युत वाहक बल कौन उत्पन्न करता है, तो डायनमो करता है या जनित्र करता है, दोनों का मतलब डायनमो कहिए या जनित्र कहिए, दोनों का मतलब एक ही है। विद्युत वाहक बल और वैद्युत धारा कौन उत्पन्न करता है, जनित्र उत्पन्न करता है, तो इसका सही जवाब होगा ए, ठीक है। चलिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। अब केमिस्ट्री के कुछ मोस्ट important question को देख लेते हैं फ्रेंड्स। अब देखिए यहाँ पे एच टू एस विलयन का पीएच मान, यहाँ पे पीएच मान पूछा है फ्रेंड्स। अब एच टू एस देखिए जिसमें हाइड्रोजन आ जाएगा तो वो कौन सा अम्ल होगा, तो वो अम्ल अम्ल होता है, ठीक है। कौन सा होता है, अम्ल होता है, उसे हम अम्ल कहते हैं। जिसमें एच आएगा, हाइड्रोजन आएगा, अम्ल होता है। और अम्ल का जो पीएच मान होता है, देखिए यहाँ पे पीएच मान के तीन, यदि शुद्ध जल का पूछता है, शुद्ध जल, शुद्ध जल का पीएच मान पूछता है तो आप बताएंगे कि सात होता है, शुद्ध जल का पीएच मान सात होता है। यदि अम्ल पूछ देता है तो अम्ल का जो पीएच मान होता है क्या होता है, सात से कम होता है, सात से कम। इसको याद रखिए जितने भी पॉइंट बता रहे हैं। यदि क्षार का पूछ देता है, क्षार का पीएच मान तो होता है सात से अधिक, सात से अधिक होता है, ठीक है। तो इसमें पूछा एच टू एस, और एच टू एस है क्या, एक अम्ल है, और अम्ल का पीएच मान क्या होता है, सात से कम। तो ये तीनों पॉइंट आप याद रखिएगा। और यहाँ पूछा है सात से कम, तो यहाँ पे देख लीजिए आप कि कौन सा ऑप्शन सही है, सी है। तो एच टू एस विलयन का पीएच मान कितना होगा, सात से कम होता है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, देख लीजिए यहाँ पे कि निम्नलिखित में प्रबल क्षार है। अब यहाँ पे बताना है कि प्रबल क्षार कौन सा है। ऑप्शन है C A O S two S, calcium hydroxide इसको पढ़ते हैं, इसे पोटेशियम हाइड्रोक्साइड पढ़ते हैं, पढ़ते हैं, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, अमोनिया हाइड्रोक्साइड। देखिए फ्रेंड्स यहाँ प्रबल क्षार कौन सा है, इसको याद रखिएगा। प्रबल क्षार, दुर्बल अम्ल क्या होता है, इसको याद रखना पड़ता है। तो प्रबल क्षार क्या है फ्रेंड्स, तो के ओ एच है, तो इसका सही जवाब होगा पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि धातु जो सरलता से ऑक्सीकृत हो जाता है उसे क्या कहते हैं? जैसे कॉपर कहते हैं, सी यू या ए जी या ए एल या पी टी। तो इसमें इसका सही जवाब बताएं फ्रेंड्स, और जिसका आंसर आपको कमेंट यदि आ रहा है तो उसका आंसर कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं। तो इसका आपका सही जवाब होगा एल्युमिनियम। जो एल्युमिनियम होता है वह आसानी से ऑक्सीकृत हो जाता है, तो इसका सही जवाब होगा एल्युमिनियम। आपके सामने अगला सवाल है कि मार्श गैस का रासायनिक सूत्र है। मार्श गैस का रासायनिक सूत्र क्या है फ्रेंड्स? देखिए यहाँ पे दिया है C H four, C two H four, C two H two, C two H six. जो मार्श गैस होता है फ्रेंड्स, इसका रासायनिक सूत्र होता है सी एच फोर। मार्श गैस को तुम याद रखिएगा, ये आपके पेपर में हमेशा पूछता है कि मार्श गैस का रासायनिक सूत्र क्या होता है, सी एच फोर, जिसे हम क्या कहते हैं, मेथेन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? मेथेन। तो मार्श गैस को हम क्या कहते हैं, मेथेन कहते हैं, जिसका रासायनिक सूत्र है सी एच फोर। ठीक है, चलिए अगले नंबर का सवाल को देखते हैं। पंद्रह नंबर का सवाल है कि एक विलयन में हाइड्रोक्साइड आयन, देखिए इसी का मतलब समझ रहे हैं, हाइड्रोक्साइड का सांद्रण एक गुणे दस में माइनस बारह मोल प्रति लीटर है, इस विलयन का पीएच मान ज्ञात कीजिए। देखिए आप पीएच मान से संबंधित सवाल है। जब हाइड्रोक्साइड दे देगा फ्रेंड्स, हाइड्रोक्साइड आयन, तो इसका फार्मूला आप डायरेक्ट याद रखिएगा, आपको पता भी होगा कि H प्लस आयन इसका गुणा करेंगे ओ एच माइनस, जिसे इसी को तो हम हाइड्रोक्साइड आयन कहते हैं, ठीक है, ओ एच माइनस इसी को हाइड्रोक्साइड आयन कहते हैं। ये बराबर होता है एक गुणे दस पे माइनस चौदह के, ठीक है। अब यहाँ पे पहले H प्लस आयन का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ पे ओ एच माइनस का मान कितना दिया है हाइड्रोक्साइड का, ठीक है, कितना दिया है, एक गुणे दस पे माइनस बारह दिया है, एक गुणे दस पे माइनस चौदह है। पहले H प्लस आयन निकालिए यहाँ से, देखिए एक गुणे दस पे माइनस चौदह, देखिए इसको पक्षांतर करेंगे गुणा में तो ये भाग में आ जाएगा पूरा, यानी कि एक गुणे दस पे माइनस बारह। अब देखिए इस माइनस बारह को ऊपर ले जाइए तो यहाँ पे हो जाएगा दस पे माइनस चौदह और गुणे ये ऊपर जाएगा, ऊपर यदि हम की ले जाएंगे तो ये चिन्ह बदल जाता है, घात का चिन्ह बदल जाएगा, माइनस है तो प्लस हो जाता है, प्लस बारह हो जाएगा। अब यहाँ पे जब करेंगे हल तो कितना आ जाएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे आएगा दस पे चौदह में से दो घटाएंगे तो माइनस दो आएगा, यानी H प्लस आयन का मान कितना आया, दस में माइनस दो। अब यहाँ पे इसका विलयन का पीएच मान पूछ रहा है, तो इसका पीएच मान कैसे निकालेंगे, देखिए अब पीएच बराबर होता है माइनस लाख, ठीक है, H प्लस आयन, ठीक है, माइनस लाख, देखिए इसका मान कितना आया है आपका दस पे माइनस दो, इस माइनस दो को इधर लाएंगे तो देखिए माइनस जब इधर आएगा तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, यानी दो लाख कितना हो जाएगा दस, और लाख दस का मान कितना होता है एक होता है, यहाँ हो जाएगा दो गुणे एक यानी दो एक या दो। देखिए फ्रेंड्स इस तरह आपको लगाना है, ठीक है। तो पीएच मान कितना आया, दो आया। तो चलिए इसका सही जवाब देखते हैं क्या होगा। इसका सही जवाब होगा ए। देखिए फ्रेंड्स, इसको यदि आपको ट्रिक्स लगाना रहेगा तो ये कंसेप्ट आपको पूरा पता है कि इस प्रकार से इस कंसेप्ट को लगाना है, लेकिन आपको ट्रिक्स लगाना रहेगा तो कैसे लगाएंगे। यहाँ पे देखिएगा कि हाइड्रोक्साइड आयन दिया है, हाइड्रोक्साइड आयन देने का मतलब हुआ ओ एच माइनस, और इसका मान दिया है दस में माइनस बारह, इसलिए कि एक में गुणा करेंगे तो कोई अंतर आएगा नहीं, तो डायरेक्ट इतना रखिए। तो डायरेक्ट आप ओ एच निकालना होगा ना, एच प्लस आयन निकालना होगा, तो एच प्लस आयन कैसे निकालेंगे, तो आपको पता होगा कि इन दोनों का गुणा कितना होता है, दस में माइनस चौदह के बराबर होता है। तो आप क्या कीजिएगा, चौदह में से बारह घटा कर डायरेक्ट लिख दीजिएगा दस पे माइनस चौदह में से बारह घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, माइनस दो होगा। और यदि H प्लस आयन तो इसका पीएच मान कितना हो जाएगा, इसका पीएच मान होता है, यदि ये माइनस में लिखा है तो इसको डायरेक्ट हम प्लस में लिख देते हैं और यही इसका पीएच मान होता है। तो इतने में भी आप लगा सकते हैं, यदि कंसेप्ट आपको पता है तो आप बहुत सिंपल तरीका से लगा सकते हैं। तो दोनों विधि आपको बता दी है कि आप इस सवाल को ऐसे भी लगा सकते हैं, ठीक है। दोनों विधि बता दी, जिस विधि से आपको अच्छा लगे आप बोर्ड के एग्जाम में लगा सकते हैं, ठीक है। आपके सामने अगला सवाल है कि अमोनिया को यूरिया में परिवर्तन करता है। देखिए आप आ गए जीव विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्न, अमोनिया को यूरिया में कौन बदलता है? तो अमोनिया को यूरिया में बदलता है, ये आपके सामने ऑप्शन है कि अग्न्याशय, यकृत, अमाशय, वृक्क। तो अमोनिया को जो यूरिया में बदलता है वो बदलता है यकृत। इसका सही जवाब होगा यकृत। चलिए आपके सामने अगला सवाल है कि केवल नर जनन में पाई जाने वाली ग्रंथि, यानी कि नर जनन जो मानव मनुष्य होता है, जो पुरुष होता है, उसमें कौन सी ग्रंथि जो होता है खाली उसी में पाया जाता है? प्रोस्टेट पाया जाता है, जठर पाया जाता है, पेरिनियल पाया जाता है, पैनक्रियाज पाया जाता है। तो फ्रेंड्स जो नर होता है, नर में हमेशा जो ग्रंथि पाई जाती है सिर्फ वो होता है प्रोस्टेट होता है। तो आपका जो नर में पाया जाता है, ठीक है, तो प्रोस्टेट पाया जाता है, ठीक है। चलिए अगले नंबर का सवाल देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि मुकुलन पाया जाता है, यानी मुकुलन किसमें पाया जाता है? प्लेनेरिया में, हाइड्रा में, लिशमैनिया में या सभी में? तो जो मुकुलन जो प्रक्रिया होता है फ्रेंड्स किसमें होता है आपका? सिर्फ हाइड्रा में होता है। तो इसका सही जवाब होगा हाइड्रा, ठीक है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, आनुवांशिकता के जनक थे, यानी आनुवांशिकता के जनक कौन है? Charles Darwin, Hugo de Vries, Gregor John Mendel, Hargobind Khorana. तो इसमें से इसका सही जवाब होगा friend Gregor John Mendel. Gregor जो जॉन मेंडल है वो क्या है? आनुवांशिकता के जनक हैं, ठीक है, इसको याद रखिएगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि उद्यान मटर में अप्रभावित लक्षण है। इसमें से आप बताना कि जो उद्यान मटर है उसमें से अप्रभावित लक्षण क्या है? लंबे तने हैं, झुर्रीदार बीज है, गोल बीज है या फैली हुई फली है। तो जो अप्रभावित लक्षण है उसमें क्या होता है? झुर्रीदार बीज जो होता है अप्रभावित लक्षण है। जो मटर होता है उसमें अप्रभावित लक्षण क्या देखा गया? झुर्रीदार बीज। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपके मोस्ट important question कराए हैं और यही प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में हूबहू छपेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप इन सब प्रश्नों को एक दो बार जरूर देख लीजिएगा और जितना कंसेप्ट बताएं उन सभी कंसेप्ट को आप देख लीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।